हाई स्कूल में पढ़ने वाले मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार, शुभाशीष। आप सभी स्वस्थ सानंद होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, काम भी पूरा कर रहे होंगे, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। कोरोना काल में पढ़ाई की दुर्गत हो गई है मेरे बच्चों, फिर भी कुछ न कुछ करते जाइए, कुछ न कुछ करते रहिए, लगातार इस प्रकार से अपना काम पूरा करते रहिए। और आज मैं आपको the thieves story, जो कहानी एक चोर की कहानी है, जिसे आप अपनी पुस्तक के माध्यम से पढ़ रहे होंगे, हम भी आगे कुछ न कुछ इसके विषय में भेजते रहेंगे, जिसे रस्किन बॉन्ड ने लिखा है। आज मैं आपको true false दे रहा हूँ, साथ में स्पेलिंग, क्योंकि बेटा मेरे बच्चे इससे नौ नंबर प्राप्त होते हैं, इसलिए बड़े ध्यान से समझिए और इनको देख करके एक बार ना समझ में आए तो दो बार देखिए, लगातार हमें फॉलो करते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेटा लाइक तो कर ही दिया करो और कोई कमी मिले तो कमेंट करने से मत चूकना। चलो चलते हैं अपने लक्ष्य की ओर। अब देखिए MCQs from the given four alternatives, दिए गए चार विकल्पों में से choose the most appropriate word or phrase, सबसे अधिक उपयुक्त शब्द अथवा फ्रेज का चयन करें। That best completes the sentence, जो वाक्य को बहुत अच्छे ढंग से पूर्ण। पहला देखिए, what was the name of the thief boy, चोर लड़के का नाम क्या था? तो मेरे बच्चे चार विकल्प दिए हुए हैं, अनिल, अरिजीत सिंह, हरि सिंह, चंदर। तो मेरे बच्चे उसका नाम था हरि सिंह। यद्यपि उसका नाम हरि सिंह भी नहीं था, लेकिन वह अपना नाम समय समय पर बदलता था। अनिल को उसने हरि सिंह ही नाम बताया था, इसलिए इसका सी ही विकल्प होगा। सेकंड देखिए, how old was the thief boy, चोर बालक कितनी उम्र का था? तो मेरे बच्चे देखिए, ten year, B fifteen years, C sixteen years and fourteen years. तो मेरे बच्चे वह पंद्रह वर्ष का था, इसलिए इसका बी विकल्प होगा, फिफ्टीन ईयर्स। थर्ड देखिए, how old was Anil, Anil कितनी उम्र का था? तो मेरे बच्चे चार विकल्प दिए हुए हैं, twenty years, twenty two years, twenty one years, twenty five years. तो मेरे बच्चे अनिल पच्चीस वर्ष का था। फोर्थ देखिए, who is the narrator of the story the cell the thief's story, the thief's story का कहानीकार कौन है? तो मेरे बच्चे पहला दिया हुआ है Hari Singh, Anil, Ruskin Bond, none of these, या इन तीनों में से कोई नहीं है। मेरे बच्चे इस स्टोरी के नरेटर जो हैं वो रस्किन बॉन्ड हैं, तो सी इसका विकल्प होगा। फिफ्थ देखिए, what did Anil do for a living, अनिल क्या करता था फॉर ए लिविंग, आजीविका के लिए। आजीविका के लिए अनिल क्या करता था? पहला दिया हुआ है wrote articles for magazines, magazine के लिए, पत्रिकाओं के लिए आर्टिकल्स लिखा करता था। रेसलिंग, पहलवानी करता था, अभिनय करता था, या बिजनेस या व्यापार करता था। तो मेरे बच्चे, वह पत्रिकाओं में कुछ आर्टिकल्स लिखा करता था, इसलिए इसका पहला विकल्प होगा ए। सिक्स देखिए, What was Anil doing, Anil क्या कर रहा था? When the thief boy met him, जब चोर बालक उससे मिला। तो मेरे बच्चे, पहला दिया हुआ है राइटिंग एन आर्टिकल, एक आर्टिकल लिख रहा था। बी वाचिंग ए मैच, एक मैच देख रहा था। सी प्लेइंग क्रिकेट, क्रिकेट खेल रहा था। या गोइंग ऑन the road, या सड़क पर जा रहा था। तो मेरे बच्चे, जिस समय वो मिला है चोर बॉय, उस समय अनिल वाचिंग ए मैच, वह एक मैच देख रहा था। हालांकि यह एक रेसलिंग मैच था। तो यही इसका विकल्प होगा बी। सेवेंथ देखिए, Anil lived in a room, Anil रहता था इन ए रूम, एक कमरे में, ऑन ए शॉप, एक दुकान के ऊपर, नेम्ड, जिसका नाम था Jamuna sweet shop, B Ganesh sweet shop, C Ganga sweet shop, D Shah sweet shop. तो मेरे बच्चे, वह जमुना मिठाई भंडार पर रहता था, इसलिए ए इसका विकल्प होगा। एट्थ देखिए, What did the boy ask Anil, Anil से लड़के ने क्या पूछा, क्या कहा? पहला है to give him some money, उसे कुछ धन देने को कहा। टू एम्प्लॉय हिम, उसे नौकरी पर रखने को कहा। To give him a lift, उसे लिफ्ट देने के लिए कहा। To tell him the way, या उसे मार्ग बताने के लिए कहा। तो मेरे बच्चे, उसने कहा था कि महोदय मैं आपकी सेवा करना चाहता हूँ, अर्थात वह नौकरी करना चाहता था, इसलिए इसका विकल्प होगा B, to employ him. Ninth देखिए, What did Anil do, Anil ने क्या किया? टू the food, भोजन का, कुक्ड बाय the boy, लड़के के द्वारा बनाए गए, the first day, पहले दिन। पहले दिन लड़के के द्वारा बनाए गए भोजन का अनिल ने क्या किया? तो मेरे बच्चे पहले देखिए, A ate it with enjoy, उसने इसे बड़े आनंद के साथ खाया। B put it in the cupboard, उसने इसे अलमारी में रख दिया। C threw it to a stray dog, उसने इसे एक आवारा कुत्ते के सामने थ्रू फेंक दिया। D asked the boy to eat it all, उस लड़के से पूरा भोजन खा जाने को कहा। तो मेरे बच्चे, उसने इसे भोजन को एक आवारा कुत्ते के समक्ष फेंक दिया था, इसलिए इसका विकल्प होगा C, threw it to a stray dog. अब 10th देखिए, what did Hari Singh want from Anil? Hari Singh Anil से क्या चाहता था? हेल्प, सहायता चाहता था, शेल्टर, पनाह या आश्रय चाहता था, मनी, धन चाहता था, या वर्क या कार्य चाहता था। तो मेरे बच्चे, वो अनिल के से पनाह मांग रहा था कि मुझे रहने और खाने का स्थान मिल जाए, इसलिए बी इसका विकल्प होगा shelter. Tick the correct option, सही विकल्प पर टिक करें। यह भी एमसीक्यूज ही हैं। पहला है who was the writer in the story, कहानी में लेखक कौन था? तो मेरे बच्चे विकल्प दिए हुए हैं अजीत सिंह, हरि सिंह, अनिल, कपिल शर्मा। तो मेरे बच्चे इसमें लेखक जो है वो अनिल पत्रिकाओं में लिखने का कार्य करता था, इसलिए अनिल इसका विकल्प होगा जो सी है। सेकंड देखिए, who is the narrator of the story, कहानी का कहानीकार कौन है? तो मेरे बच्चे पहला दिया हुआ है Anil, B Ruskin Bond, C Hari Singh, D Anil's friend. तो इसका बी विकल्प होगा क्योंकि इस कहानी के कहानीकार रस्किन बॉन्ड हैं। थर्ड देखिए, what was the name of the shop, उस दुकान का क्या नाम था? In which Anil lived in a room, जिस दुकान में के कमरे में अनिल रहता था। तो पहला दिया हुआ है Roman sweet shop, B Brijwasi sweet shop, C Jamuna sweet shop, D Krishna sweet shop. अभी पहले भी आप पढ़ चुके हैं, तो सी इसका विकल्प होगा क्योंकि जमुना स्वीट शॉप के ऊपर एक कमरे में वो रहता था। फोर्थ देखिए, what did Hari Singh want from Anil, Hari Singh Anil से क्या चाहता था? वर्क, काम चाहता था, मनी, धन चाहता था, इटेबल्स, खाने योग्य वस्तुएँ चाहता था, या होम, या घर चाहता था। तो मेरे बच्चे इसमें आपका सी विकल्प होगा क्योंकि खाने की वस्तुएँ चाहता था। फिफ्थ देखिए, in which profession the boy was trained, किस व्यवसाय में लड़का प्रशिक्षित था? ए टाइपिंग, थेफ्ट चोरी में, हाउस होल्ड वर्क घरेलू कार्यों में, या कुकिंग या भोजन पकाने में ट्रेंड था, प्रशिक्षित था। तो मेरे बच्चे वह तो चोर था, इसलिए बी थेफ्ट चोरी करने में ही वो प्रसिद्ध था। सिक्स देखिए, where Anil tucked the money, Anil ने अपने धन को कहाँ दबाया?
A under the sofa, sofa के नीचे, बी अंडर द मैट्रेस, गद्दे के नीचे, सी अंडर द मैट, चटाई के नीचे, डी नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो मेरे बच्चे, वो जब पैसा लाया था तो उसने अपने गद्दे के नीचे दबा दिया था, इसलिए अंडर द मैट्रेस इसका विकल्प होगा बी। सेवेंथ देखिए, what was the time to catch Lucknow Express? Lucknow Express को पकड़ने का समय क्या था? पहला है ten thirty P M, ten thirty A M, eleven thirty P M, eleven thirty A M. तो मेरे बच्चे, इसमें टेन थर्टी पी एम यह होना चाहिए, यदि पुस्तक में नहीं दिया हुआ है ए एम या पी एम, लेकिन क्योंकि वो सो रहा था, सोने के तुरंत पश्चात वो पैसा निकाल करके गया है हरि सिंह, इसलिए टेन थर्टी पी एम ही इसका विकल्प होगा ए। एर्थ देखिए, in which it was happened, किस महीने में ऐसा हुआ? A December, B November, C January और डी फरवरी। तो मेरे बच्चे, क्योंकि ठंडी रात थी, नवंबर की शुरुआत ही थी, इसलिए बी इसका विकल्प होगा और यह घटना नवंबर के माह में हुई है। नाइन्थ देखिए, अनिल वाज, अनिल था फिफ्टीन ईयर्स ओल्ड, पंद्रह वर्ष का, पच्चीस years old, twenty five years old, पच्चीस वर्ष का, थर्टी ईयर्स ओल्ड, तीस वर्ष का, थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड। ये पहले भी आप कर चुके हैं कि Anil twenty five years old का था, वर्ष का था, तो इसलिए बी इसका विकल्प होगा। टेंथ देखिए, who was thief in the story, कहानी में चोर कौन था? हरि सिंह, अनिल, मंगल पांडे या सुरेश? तो मेरे बच्चे ए इसका विकल्प होगा, हरि सिंह ही इस कहानी में चोर था। अब आगे देखते हैं true false. स्टेट वेदर, बताइए कि क्या द गिवन स्टेटमेंट्स, दिए गए वाक्य आर ट्रू आर फॉल्स, सत्य हैं अथवा असत्य। पहला दिया हुआ है Anil was taking part in a wrestling match, Anil एक रेसलिंग मैच में भाग ले रहा था। तो मेरे बच्चे ये बात फॉल्स है। सेकंड देखिए, Hari Singh wanted to rob Anil, Hari Singh Anil को लूटना चाहता था। मेरे बच्चे ये बात ट्रू है। थर्ड देखिए, Anil was a good cook, Anil एक अच्छा बावर्ची था, खानसामा था। मेरे बच्चे ये बात फॉल्स है क्योंकि वह तो चोर था, इसलिए फॉल्स होगा। फोर्थ देखिए, Anil would borrow one week and lend the next.
अर्थात अनिल एक सप्ताह में उधार लेता था एंड लेंड द नेक्स्ट, और अगले सप्ताह में उसे अद, अदा कर देता था। तो ये बात मेरे बच्चे बिल्कुल सत्य है, इसलिए ट्रू हुआ। सेंटेंस देखिए, Hari Singh was the real name of the boy. लड़के का असली नाम हरि सिंह था। तो मेरे बच्चे असली नाम नहीं था, इसलिए ये फॉल्स हुआ। वह समय समय पर अपनी नाम को बदल लेता था। सेकंड देखिए, Anil was the most trusting person. Anil अत्यंत विश्वासी व्यक्ति था। The boy had ever met, शायद ही कभी लड़का ऐसे व्यक्ति से मिला हो। यह बात सत्य है, वास्तव में उसे ऐसा व्यक्ति अनिल जैसा कभी नहीं मिल पाया था। तीसरा सेंटेंस देखिए, the boy never forgot to buy a ticket before boarding the train in his life. अपने पूरे जीवन में लड़का कभी भी ट्रेन पर बैठने से पहले टिकट खरीदना नहीं भूलता था। तो मेरे बच्चे ये बात पूरी तरह गलत है, वो कभी टिकट लेता ही नहीं था क्योंकि वो चोर था, इसलिए यह सेंटेंस फॉल्स हुआ। फोर्थ देखिए, इन द एंड, अंत में अनिल डिसाइडेड, अनिल ने तय किया to pay the boy regularly, लड़के को नियमित कुछ न कुछ अदा करने का वादा किया, निर्णय लिया। मेरे बच्चे ये बात सत्य है, अंत में उसने ये तय कर लिया था कि उसे कुछ न कुछ वो वेतन दिया करेगा। फिफ्थ देखिए, the boy was still a thief, लड़का अब तक चोर ही था। When he met Anil, जब वो अनिल से मिला। बेटा ये बात सत्य है क्योंकि वो चोर ही बना रहा था जब तक अनिल से मिला। हालांकि बाद में उसने परिवर्तन कर लिया था अपने स्वभाव में, लेकिन यह बात पूरी तरह सत्य है, ट्रू हुआ ये सेंटेंस। पहला सेंटेंस देखिए, Hari Singh was a thief. मेरे बच्चे बिल्कुल बात सही है, ट्रू हुआ, हरि सिंह एक चोर था। Anil was fifteen years old, ये बात गलत है क्योंकि ट्वेंटी फाइव ईयर्स का था, इसलिए यह भी यह फॉल्स हुआ। थर्ड देखिए, Hari Singh was good at cooking, Hari Singh खाना बनाने में अच्छा था, यह भी बात फॉल्स है। Anil was a writer, Anil एक लेखक था, ये बात पूरी तरह सत्य है, ट्रू है। फिफ्थ देखिए, एट नाइट, रात में, हरि सिंह सा, हरि सिंह ने देखा अनिल, अनिल को टकिंग द मनी, धन को दबाते हुए अंडर द मैट्रेस, गद्दे के नीचे। अर्थात रात में हरि सिंह ने गद्दे के नीचे धन को अनिल को दबाते हुए देखा। तो ये बात बिल्कुल बेटा सही है, ट्रू हुआ। सिक्स देखिए, Anil was not aware of the theft, Anil चोरी को लेकर सजग नहीं था। तो ये बात बिल्कुल ट्रू है, उसे अंदाज़ा ही नहीं था कि उसका साथी ही चोरी करेगा। सेवेंथ देखिए, timing of Lucknow Express was ten thirty. ये बात सत्य है, लखनऊ एक्सप्रेस का समय दस तीस ही था, तो ये बात ट्रू हुई। एट्थ देखिए, Hari Singh had no friends. Hari Singh के कोई दोस्त नहीं थे, ये बात भी सत्य है, ट्रू है। It was the time of early November. यह प्रारंभिक नवंबर का समय था, यह भी बात बिल्कुल ट्रू है, सत्य है। टेंथ देखिए, इन the end, अंत में Hari Singh did not realise his mistake. अंत में हरि सिंह ने अपनी गलती को महसूस नहीं किया, रियलाइज नहीं किया। ये बात बेटा फॉल्स है। अंत में उसने इस बात को रियलाइज कर लिया था, तभी तो वापस आ गया था वापस घर को। अब आगे देखते हैं स्पेलिंग्स जो आपको स्वयं ही पुस्तक से देख करके पूर्ण करनी है।